Delhi के राउज एवेन्यू कोर्ट से तिहाड़ जेल की ओर जाते इस वाहन को बहुत गौर से देख लीजिए। इस जेल वाहन में कोई सामान्य कैदी नहीं, बल्कि दिल्ली के सी एम arvind kejriwal बैठे हैं। जेल जाने से पहले कोर्ट में जो कुछ हुआ उसे सुनकर आप दंग रह जाएंगे, क्योंकि केजरीवाल जब जब जेल गए आम आदमी पार्टी के दो नेता आतिशी और सौरभ भारद्वाज ने ही मोर्चा संभाला और इन दोनों का नाम केजरीवाल ने पूछताछ में लिया है। क्या है सौरभ भारद्वाज और आतिशी का शराब घोटाले से कनेक्शन? क्यों लिया केजरीवाल ने आतिशी और सौरभ भारद्वाज का नाम? कौन है शराब घोटाले का आरोपी विजय नायर, जिसके बारे में केजरीवाल ने बताया कि वो उन्हें नहीं आतिशी और सौरभ भारद्वाज को रिपोर्ट करता था। जेल जाते जाते केजरीवाल ने क्या कोई बहुत बड़ी सियासी चाल चली है? इन सबकी डिटेल आपको आगे दिखाएंगे। अभी केजरीवाल की जेल यात्रा की फुल रिपोर्ट। कोर्ट में आज जबरदस्त जिरह हुई। ई डी ने केजरीवाल पर पूछताछ में असहयोग करने का आरोप लगाया। ई डी ने दलील दी कि सवालों के सही जवाब नहीं दे रहे हैं केजरीवाल, जांच में सहयोग नहीं कर रहे हैं केजरीवाल, केजरीवाल ने फोन का पासवर्ड नहीं दिया। कोर्ट ने इत्मीनान से सब सुना और फैसला दिया कि arvind kejriwal पंद्रह अप्रैल तक न्यायिक हिरासत में रहेंगे। इस तिहाड़ जेल में पहले से ही शराब घोटाले के आरोपी कैद हैं। जेल में केजरीवाल के रहने का जो इंतजाम किया गया है उसके मुताबिक arvind kejriwal जेल नंबर दो में रहेंगे। जेल में arvind kejriwal के पड़ोसी हैं उनके ही पूर्व deputy chief minister Manish Sisodia, जिन्हें जेल नंबर एक में रखा गया है। तिहाड़ के ही जेल नंबर पांच में है आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह और इन तीनों के पहले मनी लॉन्ड्रिंग केस में जेल नंबर सात में कैद हैं सत्येंद्र जैन, जबकि शराब घोटाले की आरोपी के कविता लेडी जेल नंबर छह में है।
मुझे लग रहा है कि सुपारी जैसी पार्टी, जिसको वो कहते थे आम आदमी पार्टी, उस पार्टी के सारे नेताओं को जेल भेज करके इन्होंने सिद्ध कर दिया है, अगर इनको डर है चुनाव हारने का तो सिर्फ एक ही व्यक्ति से, उसका नाम arvind kejriwal है। आज उस व्यक्ति को, उस व्यक्ति के शरीर को आपने जेल में बंद कर दिया, लेकिन पूरा हिंदुस्तान केजरीवाल का रूप ले चुका है।
केजरीवाल जी ने वहां नाम लिया है कि मुख्य आरोपी विजय नायर आतिशी और सौरभ भारद्वाज को रिपोर्ट करते थे। महोदय, अब मैं ये कहना चाहूंगा, ये तो समझना बड़ा मुश्किल है कि भाई शराब का घोटाला तो था, जिसको देखो वही आज यहां मदहोश है, अब यहां किसने है पी और किसने है पिलाई, ये तो समझना बड़ा मुश्किल हो रहा है भाई। लगता है सबने मिल बांट कर है पी और पिलाई।
arvind kejriwal की राहें पहले मुश्किल हुई, अब कांटों से भरी दिख रही हैं। जेल से दिल्ली की सरकार चलाने की केजरीवाल की मंशा का क्या होगा, यह भी एक बड़ा सवाल है जिस पर पूरे देश की नजरें टिकी हैं। लेकिन आज मुद्दा ये नहीं है। आज मुद्दा है दिल्ली के दो मंत्रियों सौरभ भारद्वाज और आतिशी का शराब घोटाले में नाम आने का। जिस समय ईडी के वकील दलील दे रहे थे, उस दौरान arvind kejriwal कोर्ट में मौजूद थे। जब ईडी ने अदालत के सामने कहा कि केजरीवाल ने पूछताछ में बताया कि विजय नायर आतिशी और सौरभ भारद्वाज को रिपोर्ट करते थे, तो इस दौरान केजरीवाल चुप रहे। यह पहली बार है जब उन्होंने कोर्ट में दो मंत्रियों का नाम लिया।
जब ईडी अदालत को यह बता रही थी कि विजय नायर केजरीवाल को नहीं बल्कि आतिशी और सौरभ भारद्वाज को रिपोर्ट करते थे, तो वहां बैठे केजरीवाल ने इस बात का खंडन तक नहीं किया और वो चुप्पी साधे रहे। आतिशी गोवा चुनाव के दौरान गोवा की प्रभारी रही थी। हालांकि ये बात उस वक्त की है जब आतिशी और सौरभ भारद्वाज दोनों ही मंत्री पद पर नहीं थे।
arvind kejriwal इस सवाल का जवाब देने से बचते रहे कि आखिर क्यों नायर ने सीएम कैंप कार्यालय में काम करने वाले लोगों के बारे में जानकारी नहीं होने का दावा किया था, जबकि उसने सीएम के कैंप कार्यालय से काम किया था। हालांकि खुद विजय नायर कह चुका है कि वो कैबिनेट मिनिस्टर के आवास में रहकर आबकारी नीति बना रहा था। आम आदमी पार्टी नेता जैस्मिन शाह ने पलटवार करते हुए ईडी पर सवाल उठाते हुए कहा कि जब विजय नायर को हिरासत में लिया गया था तब ही उन्होंने कहा था कि मैं मुख्यमंत्री को रिपोर्ट नहीं करता, मैं आतिशी और सौरभ भारद्वाज को रिपोर्ट करता हूं। सवाल है कि ईडी ने डेढ़ दो साल बाद उस बयान को क्यों उठाया जो लिखित में उसके पास है।
ईडी क्यों नहीं चाहती है कि arvind kejriwal जी सारी पूछताछ के कोऑपरेशन के बाद, arvind kejriwal जी ने कभी भी नहीं कहा कि मैं पूछताछ से कोऑपरेट नहीं करूंगा। ग्यारह दिन तक आपने पूछताछ कर ली, आपके हाथ कुछ नहीं लगा, तो अब आपने ये खेल करना शुरू कर दिया। एक मकसद था आपका कि आप कैसे भी करके arvind kejriwal को जेल में रखो ताकि वो लोकसभा चुनाव में प्रचार ना कर पाए।
विजय नायर की संलिप्तता आम आदमी पार्टी के मीडिया प्रभारी के तौर पर उनके कार्यकाल से जुड़ी हुई है। ये अवधि उससे बिल्कुल मेल खाती है जिस वक्त ये घोटाला हुआ था। ईडी के आरोप पत्र में विजय नायर पर साउथ ग्रुप के साथ बिचौलिए के तौर पर काम करने का आरोप लगाया गया है, जिसने कथित तौर पर दिल्ली में शराब की खुदरा कारोबार में एंट्री के लिए सौ करोड़ रुपए की रिश्वत केजरीवाल सरकार को दी थी।
ईडी के मुताबिक पूछताछ के दौरान आरोपी समीर महेंदु ने अधिकारियों को बताया कि विजय नायर ने उसकी arvind kejriwal से मुलाकात तय की थी, लेकिन जब बात नहीं बन पाई तो विजय नायर ने फेस टाइम वीडियो कॉल पर उसकी arvind kejriwal से बात कराई। ईडी का आरोप है कि इस कॉल में arvind kejriwal ने समीर महेंदु से कहा था कि विजय नायर उनका लड़का है, वो उस पर भरोसा कर सकते हैं और उन्हें विजय के साथ आगे बढ़ना चाहिए।
विजय नायर कुछ साल तक आम आदमी पार्टी के कम्युनिकेशन का प्रभारी रहा है। वो एंटरटेनमेंट जगत का जाना माना नाम है। न्यूज एजेंसी के मुताबिक नायर ने इंडी बैलेंस के लिए management company O M L शुरू की थी। ओ एम एल यानी ओनली मच लाउडर। ये एंटरटेनमेंट और इवेंट मीडिया कंपनी है। विजय नायर इसके सी ई ओ और डायरेक्टर भी रह चुके हैं। सी बी आई की एफ आई आर के मुताबिक मनीष सिसोदिया के कथित सहयोगी अर्जुन पांडे ने शराब कारोबारी समीर महेंदू से दो से चार करोड़ रुपए लिए थे। ये रकम विजय नायर की ओर से ली गई थी। विजय नायर अभी जेल में बंद है। शराब घोटाले की गुत्थी सुलझने की बजाय और उलझती जा रही है। धीरे धीरे आम आदमी पार्टी की सरकार के मंत्री और नेता इस घोटाले की जद में आते जा रहे हैं। सौरभ भारद्वाज और आतिशी का नाम खुद केजरीवाल ने लिया है, तो इसके बड़े सियासी मायने हो सकते हैं। केजरीवाल के इस रहस्योद्घाटन के बाद आम आदमी पार्टी बैकफुट पर है और बी जे पी आक्रामक बल्लेबाजी कर रही है।
मकसद था लोकसभा चुनाव के ठीक पहले arvind kejriwal जी को गिरफ्तार करके इंडिया गठबंधन को तोड़ के लोकसभा चुनाव में ई डी सी बी आई के जरिए चार सौ पार जाने का अपना जो बेसिर पैर का सपना है उसे पूरा किया जाए।
arvind kejriwal जी जिस जिस चीज़ के लिए जाने जाते हैं कि राजनीति में किसी को बर्दाश्त नहीं कर सकते, वो केवल अपने आप को ही देखना चाहते हैं। ऐसा लगता है कि वो चाहते हैं कि आतिशी जी और भारद्वाज जी भी शराब घोटाले में फंसें। वो चाहते हैं कि ये भी किसी तरीके इस दायरे में आएं ताकि ये मुख्यमंत्री बनने का सपना ना देख पाएं।
इस बीच केजरीवाल ने तिहाड़ में वक्त काटने के लिए तीन किताबों को अपने पास रखने की अनुमति मांगी है। पहली भगवत गीता, दूसरी रामायण और तीसरी किताब है how prime minister decide. Kejriwal के पास तिहाड़ जेल में पढ़ने के लिए बहुत समय है, लेकिन अपने दो और मंत्रियों का शराब घोटाले में नाम सामने आने के बाद आम आदमी पार्टी के भीतर ही भूचाल मचने की संपूर्ण संभावना है। हालांकि कानूनी पक्ष यह भी है कि जेल में रहते हुए arvind kejriwal के लिए कोर्ट से राहत मिलने की अब संभावना ज्यादा रहेगी, जो कि ई डी की कस्टडी में रहते सरल नहीं था।